Adaab Hyderabad.
आदाब नाज़रीन, मैं खैरुनिसा। दूरदर्शन हैदराबाद के खुसूसी प्रोग्राम Adaab Hyderabad में हम आपकी मुलाकात बहुत ही अहम शख्सियात से करवाते हैं। जैसा कि Adaab Hyderabad में हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं शहर के मारूफ हैदराबाद में मशहूर डॉक्टर विजय कुमार से। आदाब विजय कुमार सर। सर ये बताइए जनाब के टीबी की क्या-क्या अलामतें हैं?
जी, मुझे बहुत खुशी की बात है कि आज हैदराबाद दूरदर्शन Adaab Hyderabad में रहना मेरा, मैं बहुत खुशकिस्मत समझता हूँ।
जी।
आज अगले आने वाले 50-60 मिनट एक बहुत ही अजीज़ और बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ट्यूबरकुलोसिस या टीबी बोलते हैं, उसके बारे में आज गुफ्तगू करेंगे और अपने नाजरीन के जो दिमाग में जो सवालात है उसका खातिर हम जवाब देते जाएंगे।
जी जी डॉक्टर साहब ये बताइए कि टीबी की क्या-क्या अलामतें हैं?
ताज्जुब की बात है कि बहुत से लोगों में टीबी का कोई आ, आसान होता ही नहीं, कोई सिम्टम होता ही नहीं, बस चलते फिरते रह नज़र आएंगे आपको, कोई तकलीफ़ बाहर से महसूस नहीं होगा। कुछ एक महीना, दो महीना, तीन महीने तक उनको कुछ महसूस ही नहीं होता।
जी।
तो इसमें क्या हो रहा है, आ, बीमारी को बहुत देर में पकड़ में आ रहा है।
जी।
तो रफ्ता रफ्ता जैसा जैसा बीमारी फैलते जाएगा, ख़ास तौर से फेफड़ों में आता है ये टीबी का बीमारी।
जी।
तो रफ्ता रफ्ता जब बीमारी फैल जाता तब जाके उनको हल्का सा थोड़े सिम्टम्स नज़र आएंगे। वो नातवानी हो, कमज़ोरी हो, लोग आके बोलेंगे मुझे, मैं पड़ पड़ जाती हूँ, बहुत थक जाती हूँ, कुछ काम करना दिल नहीं बोलता, कभी चिड़चिड़ापन हो जाता।
जी।
तो ऐसी बहुत ही हल्के हल्के सिम्टम्स नज़र आते हैं।
जी, ये टीबी की तशख़ीस कैसा की जाए?
रफ्ता रफ्ता बाद में जब बीमारी फैल जाता तो धीरे धीरे खांसी शुरू होता, खांसी के साथ बलगम भी आता, कभी कभी बलगम के साथ खून भी गिर जाता, बहुत से लोगों को खून, सिर्फ खून ही आता बलगम में, कभी-कभी आधा लीटर भी आ जाता।
जी। जी।
तो उस वक्त उनको जो है सो दवाखाने में भर्ती करके सही तरीके का इलाज करना पड़ता। तो एक ख़ास बात यह है, टीबी का बीमारी जित-, जितना भी हो फेफड़ों में, उनको छाती के बीमा, छाती में कोई दर्द नहीं होता, उसमें ये लोग थोड़ा सा नज़रअंदाज कर देते बीमारी को।
जी। जी।
तो जब बीमारी फैल जाता तब सब तकलीफ़ें आ जाते, रफ्ता रफ्ता थोड़े दिन के बाद में तनफ़ुस चलते चलते दम चढ़ने लगता, सीढ़ी चढ़ने से दम चढ़ने लगता, ऐसा इनके सिम्टम्स आते हैं।
जी, हमें टीबी क्यों होती है और इसकी वजूहात क्या है?
बहुत अच्छा सवाल पूछे आपने। टीबी एक डेढ़ सौ साल पहले, एक सौ पचास साल पहले पता नहीं था क्यों आ रहा है ये बीमारी। लोग ये बीमारी आता था, लोग बीमारी से मर जाते थे। तो कुछ एक सौ चालीस साल पहले जनाब रॉबर्ट कॉक ने पहचाना कि ये एक जरासम से आ रहा है, एक बैक्टीरिया से आ रहा है ये।
जी।
तो मगर एक सौ चालीस साल के बाद में भी अभी भी हम ये टीबी इन्फेक्शन के ऊपर काबू नहीं पा सके, आ, क्योंकि दवाएं आने में देर हुआ।
जी।
दवाएं अपने हाथ में पिछले साठ पैंसठ साल से ही है, अच्छे दवाएं हैं, अच्छे काम करते हैं।
जी। जी।
तो अभी पता चल गया कि एक जरासम से आ रहा, एक बैक्टीरिया से आ रहा। तो ये बैक्टीरिया को अपने जिस्म में पहचानना है उसको, ये इम्पॉर्टेंट टेस्ट है।
जी।
अब जैसा खून में अब टाइफाइड हो गया तो खून का मुआयना करते हैं, मलेरिया हो गया तो खून का मुआयना करते हैं, या नहीं तो किडनी में कोई तकलीफ़ हो गया, इन्फेक्शन हो गया तो खारूरे का मतलब पेशाब का मुआयना करते हैं।
जी।
आ, उसी तरह जब फेफड़ों में बीमारी हो जाता टीबी का तो हम बलगम का मुआयना करते हैं।
जी।
तो थोड़ा सा शीशे में सुबह सुबह का बलगम, नींद से जगने के बाद में सुबह सुबह का बलगम पकड़ के लाकर वो टेस्टिंग को देना लैब में, तो उसमें दूरबीन में लगा के देखते हैं कि इसमें टीबी का बैक्टीरिया है या नहीं।
जी।
अगर है तो समझो टीबी पक्का हो गया। पहले के ज़माने में, पहले के टेस्टों में हज़ारों बैक्टीरिया है तो ही नज़र आएंगे वो माइक्रोस्कोप में।
जी।
अब आजकल का लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के वजह से एक भी टीबी बैक्टीरिया है उसका डीएनए, उसका न्यूक्लिक एसिड, उसको पहचान के टीबी है या नहीं ये बोल सकते हैं। इसको सी बी नैट कहते हैं। ये हर हॉस्पिटल में, हर लैब में, हर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, आ, हर टीबी सेंटर में ये बलगम का जो मुआयना है, ये स्पेशल मुआयना है, महंगा है मगर लोगों के लिए मुफ्त में करते हैं ये।
जी। जी।
तो इसमें पहचाना जाता टीबी है या नहीं
या नहीं है। ये बोलिए आपके अब भी आप जो बोले मुफ्त में भी होता है इसका टेस्ट, वो तो कौन से हॉस्पिटल्स में होता है?
ये बलगम का टेस्ट और साथ ही साथ एक्सरे भी और कुछ बहुत इम्पोर्टेंट अजीम जो ब्लड टेस्ट हैं, खून के टेस्ट हैं, वो भी मुफ्त में होते हैं पूरे सरकारी दवाखाने में, जैसा कि उस्मानिया है, गांधी हॉस्पिटल है, किंगकोटी हॉस्पिटल है, या नहीं तो टीबी के सेंटर्स हैं आ, सारे हैदराबाद में आ, कई सेंटर्स हैं और पूरे अपने तेलंगाना में कई सेंटर्स हैं।
जी। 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 जी।
तो हर जगह ये मुफ्त में हो जाते हैं और उनको टेस्ट के साथ साथ डायग्नोसिस होने के बाद में इलाज भी मुफ्त में होता है।
जी। क्या ये टीबी आम बीमारी है या इसकी कोई और वजूहात भी हैं?
जी हाँ, टीबी बहुत ही आम है। अभी सारी दुनिया में देखा जाए तो बहुत से लोग ये बीमारी का शिकार बन चुके हैं।
जी।
अपने मुल्क में अगर देखा जाए तो तकरीबन 25-26 लाख लोगों को ये बीमारी है और सारे दुनिया में आ, इसके वजह से लोग अपने जान भी खो बैठ रहे हैं।
जी। जी।
तकरीबन एक साल में
अब तक कितना परसेंटेज हैदराबाद में?
16 लाख तक दुनिया का सवाल है, पूरा दुनिया में 16 लाख लोग अपना जान गंवा बैठे हैं हर साल।
जी। जी। जी।
और अपने मुल्क में तकरीबन 26 लाख तक अभी टीबी के मरीज़ हैं और उसमें थोड़े से ऐसे भी हैं जो सख्त नमूने का है, तो वो भी हैं डेढ़ दो लाख के, तो इसको तवज्जो में रखना है।
जी। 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 तो ये आगे बढ़ने के चांसेस है इसमें?
जी हाँ, जैसा मैंने पहले बताया था, शुरू के डेढ़ दो महीना टीबी के वजह से कोई सिम्टम्स नज़र नहीं आते।
जी।
जो जिस आदमी को टीबी है उनको ही पता नहीं चलता कि कुछ है अंदर, और उनके जो रिश्तेदार लोग हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, अगर वो लोग गौर से देखें तो वो देखेंगे ये पहले तीन रोटी खाता था, आजकल दो रोटी खाने लगा,
कुछ है अंदर। जी। यानी ग़िज़ा कम हो जाती इंसान।
कम हो जाती है, भूख मर जाती है, और उसके साथ साथ वज़न भी कम होने लगती है।
जी। जी।
मगर जो गौर से देखे उनको महसूस होता है कि वज़न कम हो रहा है।
कम हो रहा है।
अगर कोई एक शख्स सुबह निकल गया सात बजे काम के लिए और देर रात आठ बजे पहुंच रहा, तो घर वालों को भी या नहीं तो रिश्तेदारों को भी उनको ज़्यादा परख के देखने का मौका नहीं मिलता।
ज़रूरत है। जी जी।
तो खुद आदमी खुद महसूस करता कि रफ्ता रफ्ता कमज़ोरी है, निढाल हो जा रहा है, काम करना दिल नहीं बोल रहा है और नातावानी बोलते हैं, तो एक दिलचस्पी कम हो जाता है कुछ काम करने में।
जी। जी। जी।
बाद में जाके खांसी, बलगम, खून के बलगम और दम चढ़ना, सांस फूलना, तनफ़ुस, ये सब चीज़ रफ्ता रफ्ता आएंगे।
जी, ये टीबी की अलग अलग किस्में हैं क्या?
दो किस्म के हैं।
जी।
एक बोलते हैं सादा किस्म का बीमारी,
जी।
जो अपने जो आम दवाइयाँ हैं, चाहे हॉस्पिटल में हो या मेडिकल शॉप में हो, आम दवाइयाँ टीबी के हैं, उसमें मुकम्मल तरीके से उनका इलाज हो जाता।
जी। जी।
इलाज है एक छः महीने का। दूसरा नमूना है सख्त नमूने का। इसमें क्या हो जाता, टीबी के जो बैक्टीरिया है, जो जरासंध है, वो दवाइयों की बात नहीं सुनती, तो रेजिस्टेंट हो जाते हैं वो।
नहीं सुनते हैं। जी।
तो हो जाने से क्या है, जब दवा देते हैं तो बैक्टीरिया जाते नहीं, आ, वो पलते जाते, मल्टीप्लाई होते जाते, वो बढ़ते जाते।
जी, बढ़ते जाते वो जी।
तो ये बैक्टीरिया मल्टीप्लाई होने से, रेजिस्टेंट वैरायटी होने से अपने को ये सादा नमूने के दवाइयाँ काम नहीं करते, तो उनके लिए अलग किस्म का दवाइयाँ शुरू करना पड़ता, स्पेशल वैरायटी ऑफ मेडिसिन्स।
जी। जी।
ये स्पेशल वैरायटी सादा वैरायटी से कम पावर के हैं।
जी।
तो ये जो सख्त नमूने का बीमारी है उसका इलाज बहुत लंबा चौड़ा है।
जी। जी।
उनका नौ महीने का, बारह महीने का होता है।
जी।
दवाइयों का साइड इफ़ेक्ट्स भी बहुत होते हैं।
जी।
और आपने पूछा मरीज़ को क्या करना चाहिए अगर बीमारी हो गया,
जी हाँ। जी। ये सख्त नमूने का जो बीमारी है,
तो सख्त नमूने का तो बस डॉक्टर को तय करना है। मैंने जो बताया था शुरू में,
जी। उसमें बचने के कितने चांसेस है?
सारे लोग बच सकते हैं, मगर दवा सही लेना, सही डॉक्टर के पास जाना, सही इलाज लेना।
जी। जी।
और बीच बीच में दवा नागा नहीं करना, मुसलसल इस्तेमाल करना।
जी।
नागा करने से क्या हो जाता है, फिर से बैक्टीरिया रेजिस्टेंट बन जाते हैं, वो दवा को काम करना छोड़ देते हैं।
जी जी। जी।
तो इसीलिए मुसलसल इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, डॉक्टर का निगरानी में रहना ज़रूरी है। ये जो सख्त नमूने का टीबी है वो सिर्फ फेफड़ों में माहिर जो डॉक्टर्स होते हैं वही कर सकते हैं, तो दूसरे स्पेशलिटी के डॉक्टर्स, आम डॉक्टर्स को वो करना मुश्किल है, क्योंकि ये बहुत कम परसेंटेज लोगों में होता है।
जी। जी। वही कर सकते। जी। जी।
अभी अपने मुल्क में तकरीबन डेढ़ दो लाख के है ऐसे सख्त नमूने के वाले, पता नहीं चलता कौन है।
जी। जी।
आप बस में जाते रहते, मेट्रो में जाते रहते।
क्या ये बीमारी मतलब छूने से आ जाती?
जी नहीं। तो ये ख़ास तौर से फेफड़ों में ये बीमारी आने से, और ये फेफड़ों में जब बीमारी ज़्यादा हो जाता वो आदमी खांसने लगता है।
जी। जी।
जब खांसता है तो खांसी के साथ में ये बैक्टीरिया भी बाहर आ जाते हैं।
आ जाते हैं।
तो समझो सामने कोई आदमी है, दो लोग हैं, चार लोग हैं, दस लोग हैं, तो जब ये आदमी खांसता है तो वो जरासम फैल जाते हैं हवा में और दूसरे लोगों को लगने की चांसेस है।
जी। फैल जाते हैं। जी। चांसेस। जी।
समझो एक बस में एक साठ लोग जा रहे हैं, सिकंदराबाद से अफजलगंज जा रहे हैं, उसमें एक आदमी है जिसको टीबी है, वो एक घंटे का सफ़र है सिकंदराबाद से अफजलगंज, तो वो ये आदमी खांसते रहता खांसते रहता, तो पूरे साठ लोग जितने भी हैं बस में सभी को ये बैक्टीरिया अपने फेफड़ों में जाने का चांस रहता।
जी। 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 चांसेस है।
मगर पूरे साठ लोगों को टीबी का बीमारी आता नहीं, उसमें हो सकता है दो लोगों को या तीन लोगों को आ सकता है।
नहीं आता। जी। जी। जी।
तो उनको क्यों आया और बाकी के लोग कैसे बच गए? इसके वजह है
जी।
ये जो बच गए उनमें बीमारी को रोकने का ताकत ज़्यादा है।
जी।
जो तीन लोगों को ये बीमारी आ गया उनको बीमारी को रोकने का ताकत कम है।
जी जी।
कम क्यों है?
यानी इम्यूनिटी पावर जो है ज़्यादा रहना, उसकी वजह से।
करेक्ट, इम्यूनिटी पावर कम क्यों हो गया?
जी।
शायद वो तीन लोग सिगरेट पीते होंगे या जर्दा चबाते होंगे या शराब की आदत पड़ गया होगा या खाना पीना सही नहीं है या रोज़ाना सुबह उठ के एक घंटे का तफरी को जाते नहीं वो लोग, या नहीं तो सही तरीके का खुराक नहीं लेते होंगे, ज़्यादा फुटपाथ में जो बेचते वैसे फास्ट फूड्स ज़्यादा आदत हो गया होगा, तो उसमें सही किस्म का खुराक नहीं मिलता, सही प्रोटीन नहीं मिलता, तो बीमारी को रोकने का ताकत बनता नहीं।
जी। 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 होना चाहिए। जी।
तो बच के रहना सिगरेटों से, बीड़ी से, तंबाकू से, जर्दा से, शराब से, और अच्छा खुराक लेना और तफरी को जाना और थोड़ी देर सुबह 10-15 मिनट के लिए धूप में बैठना बहुत ज़रूरी है।
जिस्म जी। जी, वो ज़रूरी है।
वो चाहे आ, मेल्स हो या जनाना हो, एक 10-15 मिनट तो धूप में बैठने से बीमारी को रोकने का ताकत आ जाता है।
जी। तो नाज़रीन, यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
Adaab Hyderabad.
ब्रेक के बाद आपका खैर मकदम है। जी, ये जो टीबी है उसका जिस्म का कौन सा हिस्सा इससे ज़्यादा मुतासिर होता?
जी, आपने अच्छा सवाल पूछा। आ, अपने जिस्म में, अपने बदन में हर पुर्जे को ये टीबी आने का चांसेस है, मगर सबसे ज़्यादा फेफड़ों में आता, क्योंकि ये बीमारी एक आदमी खांसने से अपने फेफड़ों में चले जाता, उसके वजह से फेफड़ों में बीमारी ज़्यादा है लोगों में रहता।
जी। जी। जी।
मगर दिमाग में, ब्रेन में, हड्डियों में, जोड़ों में, जॉइंट्स में, आँखों में भी आ सकता है, चमड़े में भी आ सकता है, मगर ये सब दूसरे जगह में आने के उसको बोलते हैं एक्स्ट्रा पल्मोनरी।
जी। ओ। जी।
जो लंग में आता है, फेफड़े में आता है, उसको बोलते हैं पल्मोनरी टीबी, और ये बाकी सब जगह को एक्स्ट्रा पल्मोनरी बोलते हैं।
जी।
ज़रा कम है वो, उतना आम नहीं है।
जी। वो बोन्स टीबी भी होता?
तो बोन टीबी थोड़ा सा रेयर है, मगर जॉइंट टीबी थोड़ा सा कॉमन है।
जी। जी।
जॉइंट,
ये जो बोन्स टीबी है ये जल्दी रिकवर हो जाता?
जी हाँ, तो एक फ़र्क ये है पल्मोनरी और एक्स्ट्रा पल्मोनरी, मतलब फेफड़ों का बीमारी को छः महीने का इलाज है।
जी। जी।
अगर समझो बोन्स में है या दिमाग में है या पेट में है या जोड़ों में है तो इलाज नौ महीने का हो जाता है या कभी-कभी बारह महीने भी हो सकता है, क्योंकि उस जगह में खून का रफ्तार कम रहता, सर्कुलेशन कम रहता, तो दवा भी बहुत स्लो पहुंचता, उसके लिए ज़्यादा दिन तक दवा देना पड़ता।
जी। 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 टीबी है ये काबिल इलाज है, इसकी दवाई आसानी से मिल जाती?
जी हाँ, बहुत अच्छे दवाएं हैं।
जी।
एक इम्पॉर्टेंट दवा है रिफैम्पिसिन, जो कि 1962 में वो डिस्कवरी हुआ है।
जी।
वो अभी तक भी, अभी होके भी 60-70 साल हो गए हैं, मगर आज के दिन भी ये दवा बहुत अहम है, बहुत इम्पोर्टेंट है और इससे टीबी के बैक्टीरिया भी क्लियर कर सकते हैं।
जी हाँ, वही दवाई जी।
तो ये पूरे दवाइयाँ मेडिकल शॉप में मिल जाते हैं कोई डॉक्टर के मशवरे से।
जी।
मगर जो आ, इतना महंगा दवा, ज़्यादा महंगा भी नहीं है, मगर ये दवा ख़रीदना नहीं चाहते तो उनके लिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स है जहाँ पर टीबी का मुआयना भी फ्री है, एक्सरे भी फ्री है और खून का मुआयना भी फ्री है, दवाएं भी फ्री है।
जी। जी। जी।
और आपके घर को एक आदमी आता है महीने में एक बार ये देखने के लिए कि आप बराबर दवाएं ले रहे या नहीं, और आपके घर वालों से भी पूछेंगे वो दवा बराबर ले रहे या नहीं।
जी। ले रहे हैं या नहीं। जी। जी।
और जो एक महीने का जो दवा दिए हैं डोज, वो आके वो देखेगा आपने वो दवा सही लिए कि नहीं।
हम्म। जी।
तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी आ, बहुत ही इसके ऊपर दिलचस्पी बता रहे हैं किसी हाल टीबी को अपने मुल्क से हटाने का।
जी।
तो बहुत बड़े पै, पैमाने में इसका इंतज़ाम हो रहा है, तो उसमें आ, आम लोग भी साथ देना चाहिए।
जी। जी हाँ। ये बताइए आप, टीबी के मर्ज़ के इलाज की मुद्दत कितनी रहती, मतलब कितने साल इस बीमारी को कंप्लीट होते हैं?
छः महीने में।
छः महीने में कंप्लीट।
अगर सादा बीमारी है तो छः महीने में हो जाता, सख्त नमूने का है तो नौ महीने बारह महीने लग जाती है।
जी। जी।
इसमें बहुत इम्पॉर्टेंट बात मैं बोलना चाहता हूँ।
जी।
इंसान की फितरत है,
जी।
इंसान की फितरत है, जैसे ही दवा लिए
जी।
बुखार कम हो गया, खांसी कम हो गया, खाना भी दोनों वाले अच्छा खाने लगे, घर वाले बोले एक दो किलो ज़रा मोटे हो गए, चेहरे में रौनक भी आने लगा।
दवाई छोड़ दे।
आ? तो इंसान की फितरत है, अभी तो सब ठीक है, अभी क्या गोली खाना, अभी क्या दवा खाना, बंद कर देंगे।
जी। बंद कर देंगे। जी।
तो बंद करने से क्या हो जाता, तो नब्बे परसेंट जो बैक्टीरिया क्लियर हो गया है, मगर एक दस परसेंट बैक्टीरिया समझो अंदर रह गया है, वो दस परसेंट मौका देखकर वो टेन परसेंट से ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट से हंड्रेड परसेंट होने में ज़्यादा देर नहीं लगता।
जी। देर नहीं लगती। जी।
और जब बीमारी वापस पलट के आएगा तो हो सकता है कि वो टाइम पे सादा बीमारी शायद नहीं रहेगा, मगर सख्त नमूने का बीमारी आ जाएगा।
जी। जी। आ जाएगा।
तो उसीलिए बेहतर यही है कि तकलीफ़ कम होने पर भी आ, आप सुकून महसूस करेंगे, फिर भी आपको ये छः महीने का पूरा ट्रीटमेंट तय करना ज़रूरी है, वरना बीमारी पलट के आएगा और इलाज करना मुश्किल भी हो जाता है।
जी। जी। एक बार जब टीबी का मर्ज़ ठीक हो जाए तो हमें और इलाज कराने की ज़रूरत है क्या?
जी नहीं, एक बार ठीक हो गया, डॉक्टर साहब ने एक्सरे करे, उसके बाद में बलगम का टेस्ट करे और उनको यकीन हो गया कि ये मरीज़ ये मरीज़ बराबर छः महीने का इलाज मुकम्मल ले चुके हैं और बीच में नागा नहीं करे हैं, तो नहीं रहते, बिल्कुल नहीं रहते।
जी। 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 तो ये दोबारा आने के चांसेस नहीं है? जी। जी।
तो एक सूरत में दोबारा आने का चांस है, वो है अगर वो आदमी को डायबिटीज़ है, शुगर या एचआईवी है, तो उस सूरत में कभी-कभी ये बीमारी वापस पलट के आने का चांसेस है।
जी। जी। जी।
शुगर और एचआईवी, ये दो बीमारियां हम भी जब इलाज शुरू करते हैं, कोई भी हो, टीबी अगर डायग्नोसिस हो गया है तो ये दो टेस्ट तो ज़रूर करते हैं, एक इनको शुगर है या नहीं देखने के लिए और दूसरा एचआईवी है नहीं ये देखने के लिए, क्योंकि मैंने जो बताया यह सख्त नमूने का बीमारी ये इन लोगों में कुछ ज़्यादा ही है।
जी। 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 ज़्यादा ही है। जी। ये अब अब रेनी सीज़न चल रहा तो ये टीबी के जो मरीज़ क्या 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 एहतियात करना चाहिए?
देखिए, एक बार अगर टीबी का बीमारी डॉक्टर साहब ने बोल दिया आपको टीबी है, तो उनका तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है अपने घर वालों को टीबी से बचाने का।
जी। जी। जी।
तो घर में मास्क लगा के रखना चाहिए, घर में भी और बाहर भी मास्क लगा के रखना चाहिए, क्योंकि खांसी से दूसरे लोगों को फैल जाता है, ख़ास तौर से बच्चे लोगों को, ज़नाना को।
जी। जी।
तो दवा शुरू हो गया तो एक महीने में वो एक आदमी से दूसरे आदमी को ये टीबी फैलने का नहीं रहेगा, तो इन्फेक्शन नहीं रहेगा।
जी।
तो वो एक महीना तलक थोड़ा सा एहतियाती बरतना ज़रूरी है।
बारिश में बढ़ जाता है चांसेस?
बारिश में क्या है, ख़ास तौर सभी लोग घर में रहते,
जी।
अगर घर छोटा है, लोग ज़्यादा है तो और भी नुकसान ज़्यादा है, तो ये है। और बाहर भी गए तो भी मास्क पहन के जाना चाहिए जिनको टीबी है, और ये बहुत ज़रूरी है दूसरे आदमी को रोकने से।
जी।
दूसरा, एक अच्छा खुराक भी ज़रूरत है।
जी।
दवा तो डॉक्टर साहब अच्छा दे देंगे ही, आ, मगर साथ ही साथ अच्छा खुराक।
जी।
तो खुराक के बारे में भी थोड़ा बात करेंगे।
जी बोलिए ज़रूर।
तो खुराक जब बहुत महंगा खुराक की ज़रूरत नहीं है, जो घर में गरम गरम पकता है
जी।
चावल, रोटी, हर किस्म की सब्ज़ी, तरकारी, दूध, दही, अंडे। अंडे बहुत ही अच्छे हैं।
जी।
एक अंडे में सेवन ग्राम्स का प्रोटीन होता है।
जी।
तो अगर दो अंडे खा लिए तो चौदह ग्राम आ गया।
जी।
अगर समझो एक शख्सियत पचास किलो के हैं, उनको पचास ग्राम का प्रोटीन चाहिए।
जी जी। जी, यानी डेली एक अंडा ज़रूरी है।
दो अंडे।
दो अंडे।
आम लोग, आप जैसे मेरे जैसे लोग एक अंडा खा ले सकते, मगर जिनको टीबी हो गया वो दो अंडे तो खा लेना चाहिए।
जी। जी, दो अंडे का।
जी हाँ।
जी
और अंडे लो कॉस्ट भी हैं आजकल, छः रुपये में एक अंडा है समझो।
जी हाँ।
तो ये एक अच्छा खुराक है। और बहुत ही महंगा जैसा कि बादाम, अखरोट खाना ज़रूरी नहीं है।
जी, जो नॉर्मल आजकल जो चल रहा है वही।
ग्राउंड नट्स, फली है ना, फली फली चाहे बुन के खाइए या उबाल के खाइए, परवाह नहीं।
जी जी जी।
और मेवा, हर किस्म का मेवा, जो सीज़न में मेवा आया, कुदरत अपने तरफ से हर सीज़न को एक मेवा देते जाते।
जी।
अभी आम का सीज़न चल रहा है तो आम खाते जाइए।
जी। जी।
माउस तो हर सीज़न में रहता, रोज़ाना दो तीन माउस खा ले सकते, उसमें भी काफ़ी कैलोरीज हैं, उसमें भी काफ़ी विटामिन्स हैं।
जी।
तो कोई परहेज़ नहीं है। मेरा बोलने का मतलब ये है कोई परहेज़ नहीं है, हर चीज़ खा सकते हैं।
जी।
और जो नॉन वेजिटेरियन पसंद करते हैं उनके लिए चिकन, फ़िश, मटन ये सब चीज़ खा सकते हैं।
जी। जी।
तो प्रोटीन्स इम्पॉर्टेंट है, प्रोटीन्स और कैलोरीज, ये दो चीज़ों का तवज्जो रखना ज़रूरी।
ज़्यादा इस्तेमाल करना।
जी हाँ।
जी, ये तशख़ीस और इसकी एहतियात क्या क्या होना चाहिए?
एक तो मैंने बताया कि घर वालों को ये बीमारी फैलने नहीं देना, दूसरा अच्छा खुराक लेना, और तीसरा जैसे डॉक्टर साहब ने बोला उसके हिसाब से गोली दवा लेना सही।
जी। जी।
और नो बोले कि एक महीने के बाद में फिर वापस आके एक बार चेकअप को आइए, तो एक महीने के बाद जाना ज़रूरी है।
जी।
छोटे बच्चों में ख़ास तौर न्यू बॉर्न बेबीज़ जो जब के जब पैदा हुए उनको ज़रूर बीसीजी का टीका दिलाना है।
जी। जी।
बीसीजी टीका देने से टीबी नहीं आएगा पाँच साल तक, ये सिर्फ छोटे बच्चों में। और एक बार अगर एक फैमिली में किसी को टीबी हो गया तो फैमिली में जितने भी लोग हैं, पाँच लोग, छः लोग, सभी लोग भी टेस्ट करवा लेना।
जी। जी।
हो सकता है कि ये जो डॉक्टर साहब डायग्नोसिस किए हैं, जब तक जो दो तीन महीने बीत गए, वो दो तीन महीने में शायद हो सकता है कि वो टीबी का मरीज़ ऑलरेडी घर में सभी लोगों के चेहरे में खांस दिया होगा, उनको भी इन्फेक्शन आ गया होगा, तो सभी लोगों को टेस्ट करवाना है।
जी जी, उस जी।
एक सिंपल टेस्ट IGRA करके है, वो करने से ये टीबी का जरासम उनके बॉडी में, उनके फेफड़ों में पहुंच गया या नहीं, ये बता देता।
जी। जी।
बहुत आसान टेस्ट है, दो तीन घंटे में रेडी हो जाता।
जी।
और अगर है तो उनको एक सिंपल इलाज दो तीन महीने का अगर दे दिए तो दुरुस्त हो जाएंगे वो लोग,
जी। जी। जी जी। आप अभी ये बताएं कि टीबी के मरीज़ क्या क्या खा सकते, क्या नहीं खा सकते, इस बारे में कुछ बताइए आप।
कोई परहेज़ नहीं है।
जी।
तो क्या नहीं करना चाहिए?
जी।
तंबाकू से दूर रहना, सिगरेट, बीड़ी, जर्दा, शराब, ऐसे चीज़ों से दूर रहना, यही मना है।
जी। जी।
कुदरत में सभी चीज़ अच्छे हैं खाने के लिए, सब चीज़ जो आसानी से मिल सकते हैं, जो सस्ते हैं, वो सब चीज़ खा सकते हैं। अभी मैंने बताया सब्ज़ी, तरकारी, दूध, अंडा, मुर्गी, मच्छी और हर किस्म का मेवा, इसके ऊपर ज़्यादा तवज्जो देना है।
जी। जी जी। ख़ानदान के बारे में आपका क्या ख़याल है?
अगर शायद वो मर्द हो या ज़नाना हो, दोनों को भी ख़ानदान की मामले में या मतलब आ, एक ही कमरे में रहने का, एक ही बिस्तर में रहने का, ये चीज़ अगर तंदुरुस्त बन गए वो लोग, हो सकता है कि डेढ़ दो महीने में तंदुरुस्त बन जाएंगे।
हम्म। जी।
उसके बाद में जैसा समझो जैसा सब लोग सेम है। मगर इसमें एक मैं कॉशन देना चाहता हूँ मैं, ख़ास तौर ज़नाना के लिए, जब तक ये इलाज चल रहा है उस वक़्त अमल नहीं होना चाहिए, वो प्रेगनेंसी को अवॉइड करना है।
जी। जी। जी।
तो इलाज होने के बाद में भी और एक छः महीने या आठ महीने नौ महीने थोड़ा सा बच्चेदानी को रेस्ट देना, उसके बाद में फिर से अगर अमल होना चाहते हैं तो हो सकते हैं।
जो टीबी का मर्ज़ है वो ठीक होने के बाद काम कब से शुरू करना हो?
ये भी बहुत अच्छा सवाल है।
जी।
तो यूजुअली एक पंद्रह बीस दिन में वो लोग रेडी हो जाते हैं।
जी।
जिनको बीमारी ज़्यादा नहीं है, जो द, जिनको दवा अच्छा सूट हो गया, दवा मुसलसल इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं और अच्छा खुराक भी ले रहे हैं, तो एक पंद्रह बीस दिन में तैयार हो जाएंगे वो लोग, तो काम को जा सकते हैं।
जी। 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 जी।
वो ऑफिस जाने वाले ऑफिस जा सकते हैं, स्कूल कॉलेज को जाने वाले जा सकते हैं। अगर खांसी है थोड़ा सा तो मास्क लगा लेना अच्छा है, मगर उनके वजह से दूसरों को कोई नुकसान नहीं है, जा सकते हैं।
जी, ये हैदराबाद में कितना परसेंटेज है ये टीबी का?
आ, ये तो पूरा इंडिया में सेम परसेंटेज चल रहा है।
जी।
सिटीज़ में भी सेम है, विलेजेस में भी सेम है। पहले विलेजेस में कम और सिटी में ज़्यादा था, अभी हर जगह समझो एक ही जैसा हो गया है।
जी।
तो सिटीज़ में ज़्यादा इसीलिए है कि यहाँ पर भीड़ ज़्यादा है, बसों में जाने वाले ज़्यादा है, मेट्रो में ज़्यादा जाने वाले ज़्यादा है, शादियों में दावतों में जाने जाने वाले हैं।
जी। जी।
जहाँ पर भी भीड़ ज़्यादा रहता वहाँ पर ये टीबी एक आदमी से दूसरे आदमी को फैलने का चांस भी ज़्यादा हो जाता।
जी जी।
तो उसी लिए छोटे बच्चों को भीड़ में कभी लेकर नहीं जाना। शादियाँ, शॉपिंग मॉल या कोई दावतां, गैर ज़रूरी जगहों में छोटे बच्चों का वहाँ पर कोई काम नहीं है, तो बेफजूल वहाँ पर लेकर जाना आ, वो तकलीफ़ मोलने की बात हो जाती है।
जी। जी जी। काम नहीं रहता, जी जी। तो नाज़रीन, यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
Adaab Hyderabad.
ब्रेक के बाद आपका खैर मकदम है। ये बोलिए कि जो टीबी का जो मर्ज़ है वो कितने दिन में ठीक हो जाएगा?
आ, एक पंद्रह दिन में।
पंद्रह दिन में।
पंद्रह दिन में अच्छा महसूस करेंगे उनके तकलीफ़ें कम हो जाएंगे।
जी। जी।
और मगर अंदर जो बीमारी,
नहीं, वो लोग को मालूम कैसा होगा कि वो ठीक हो गए?
उनको महसूस तो होता, मगर वो ठीक हो गए ये बोलने का काम है डॉक्टर का।
ये जी।
तो डॉक्टर साहब बोलना, उन्होंने एक्सरे निकालेंगे, बलगम टेस्ट टेस्ट करेंगे, खून का मुआयना करेंगे, आला लगा कर देखेंगे, और उनको भी यकीन होना कि ये आदमी जो है बराबर छः महीने मुकम्मल मुसलसल इस्तेमाल करे हैं दवा, तो तब वो डिक्लेयर कर देते हैं कि you know TB से मुफ्त ये हो गए।
जी। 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 जी, अगर छोटे बच्चों में टीबी आ गया तो क्या करना चाहिए?
इलाज तकरीबन सेम रहेगा, बड़ों में और छोटों में तकरीबन सेम रहेगा।
सेम रहेगा।
बस बड़ों में कैप्सूल्स, टैबलेट्स ऐसे रहते, बच्चों में सिरप्स वगैरह रहते हैं, मगर जो दवाइयाँ हैं वो वही है।
जी। जी। जी।
तो वहाँ पर मगर वहाँ पर मदर, उनके मदर जो है उनका जिम्मेदारी है बच्चे को बराबर दवा डालना, देखभाल करना, अच्छा खुराक देना, ऐसा।
जी। अगर दवाई बीच अगर रोक दिए तो क्या टीबी बढ़ने के चांसेस हैं?
एक तो टीबी बढ़ जाएगा दवा बीच में रोकने से, दूसरा वो जो जरासंध है, जो बैक्टीरिया है, वो इससे पहले जो दवाएं देते थे वो दवाओं को उसका बात सुनना बंद हो जाता, तो रेजिस्टेंट बन जाएंगे।
जी। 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 जी।
तो फिर रेजिस्टेंट टीबी जो दूसरा टाइप का टीबी मैंने बोला था वो हो जाएगा और उसका इलाज बड़ा मुश्किल है और बड़ा लंबा चौड़ा भी है।
जी। जी। अगर टीबी के मरीज़ के साथ साथ दमा भी अगर हो जाए तो क्या करना चाहिए?
कोई तकलीफ़ नहीं, टीबी का इलाज तो चल, चलते रहेगा एक तरफ, और दमा का इलाज भी बहुत आसान है, अच्छे दवाएं हैं।
जी। जी।
एक ज़माने में एक चालीस साल पहले दवाएं दमा के लिए अच्छे नहीं थे, मगर अभी बेहतरीन इलाज दमा का आ गया है।
जी।
उसमें एकदम फर्स्ट क्लास नॉर्मल हो जाते हैं। और टीबी का इलाज तो खाली टेम्पररी है, छः महीने का है, उसके बाद में बंद कर सकते हैं। मगर दमा का इलाज शायद सीजनल, हर सीज़न में जब दम ज़्यादा हो जाता तो देना पड़ता, किसी किसी को साल में एक ही बार आता तो वैसा भी देना पड़ता, मगर इलाज तो अच्छा है दमा का।
जी। जी, अपन टीबी को रोक सकते क्या डॉक्टर साहब?
जैसे मैंने बोला न्यू बॉर्न बेबीज़ जो अभी पैदा हुए हैं उनके ज़रूर एक बीसीजी का टीका दे देना, एक पाँच साल तक सुकून आ, एकदम आ, बेफिक्र रह सकते हैं, टीबी नहीं आएगा।
जी। जी। जी।
और पाँच साल के बाद में नहीं बोल सकते, क्योंकि पाँच साल के बाद में वो स्कूल को जाना शुरू कर देता और दस लोगों के बीच में घूमना फिरना हो जाता, तो वो टाइम पे टीबी आ सकता है, क्योंकि ये बीसीजी का इफ़ेक्ट खाली पाँच साल तक है।
जी जी।
अच्छा है पाँच साल भी अगर छोटे बच्चों को प्रोटेक्शन दे दिए अच्छा है, क्योंकि ये पाँच साल के बच्चों में ही ये दिमाग का टीबी और हड्डियों का टीबी और रीढ़ की हड्डी, स्पाइन, रीढ़ की हड्डी का टीबी, ये सब चीज़ आते हैं।
जी। जी। जी।
तो ये बहुत मुश्किल है इलाज करना दिमाग का, क्योंकि बाद में उसके इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा रहते हैं।
जी। जी। ये बताइए कि क्या टीबी का मरीज़ ख़ानदानी ज़िंदगी गुजार सकता है क्या?
जी हाँ, तो नॉर्मल लाइफ, मगर एक दूसरे के चेहरे में खांसी नहीं करना चाहिए क्योंकि बीमारी फैलता बढ़ जाती, एक दूसरे को लग जाती है।
जी। बढ़ जाती है। जी।
तो अगर खांसी नहीं है तो ख़ानदानी ज़िंदगी गुजार सकते हैं।
जी।
मैंने पहले जैसा बताया, ज़नाना लोग अगर उनके तीन बच्चे हो गए, वो लोग फिर आगे फिर अमल नहीं होना चाहते हैं तो वो उसका प्रिकॉशन लेना है और ख़ानदानी ज़िंदगी बिता सकते हैं।
जी। जी।
और जिनको न्यूली मैरिड है, नए शादीशुदा हैं, वो लोग अगर समझो बीमारी आ गया उनको तो उनको टीबी का इलाज तो है छः महीने का, मगर अमल नहीं होना चाहिए।
जी। जी।
पूरा इलाज मुकम्मल होने के बाद में उसके बाद में प्लान कर सकते हैं।
जी। उसके बाद जी। पहले ज़माने में टीबी का अगर मर्ज़ हुआ तो लोग उसको एक अलग रूम में रख देते थे, तो क्या ये सही है?
आ, अलग रूम में एक पंद्रह दिन तक रखना ज़रूरी है, आ, क्योंकि खांसने से एक आदमी से दूसरे आदमी को ये बीमारी फैल जाता है।
ज़रूरी है। जी।
तो रात में आ, कब खांसे क्या है पता नहीं चलता, तो उसके लिए एक पंद्रह दिन बीस दिन तक अलग कमरे में सो जाना, तो एक आदमी से कम से कम घर वालों को तो बीमारी फैलता नहीं।
तो ये सही है तरीक़ा। जी।
उसके बाद में इलाज तो शुरू हो गया होगा तो अंदर बैक्टीरिया कम हो जाता, तो सब एक जगह बैठ के खाना पीना सब एक जैसा कर रख सकते हैं।
जी।
खाली एक पंद्रह बीस दिन की पाबंदी है बस।
जी जी। अगर ख़वातीन में बीमारी हो गई तो क्या वो प्रेग्नेंट रह सकते?
अगर ऑलरेडी प्रेग्नेंट हो गए हैं,
जी।
तीसरा महीना चल रहा है और उस वक़्त उन्होंने खांसना शुरू करे तो तब पता चला कि उनको टीबी भी हो गया,
जी।
तो एक तरफ अमल चल रहा है, दूसरे तरफ टीबी का बीमारी भी आ गया है, उनको ज़रूर टीबी का इलाज करवाना चाहिए
तो बच्चे को आता हुआ टीबी?
और अमल भी कंटिन्यू कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है।
जी।
और पूरा मुकम्मल इलाज होने के बाद में एक तरफ से अमल कंप्लीट नौ महीने का हो गया, उसके बाद में डिलीवरी हो गया, मगर आ, मदर से जो बेबी अंदर पल रही है उनको तो बीमारी नहीं आता, नुकसान नहीं है।
नुकसान नहीं है उन्हें। जी जी। अब ये रेनी सीज़न आने वाला है तो आप इसके बारे में कुछ टिप्स दीजिए।
रेनी सीज़न में क्या होता है, एक तो जो एटमॉस्फेयर है एकदम ह्यूमिड बन जाता है, मॉइस्चर ज़्यादा हो जाता है हवा में, तो खांसे करे तो वो पूरे ड्रॉपलेट्स वैसे ही अंदर रह जाते हैं, दरवाजे खिड़कियां पूरे बंद रखते हैं, हवा का सर्कुलेशन नहीं होता है, बहुत पुराने संदूक में से ब्लैंकेट वगैरह निकाल के ओढ़ लेना शुरू करते, सर्दी का मौसम भी आ गया, तो उसमें क्या है, एलर्जीज भी ज़्यादा हो जाते हैं, एलर्जी ज़्यादा हो जाता।
जी। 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 जी जी।
इससे पहले आप पूछे दम्मा के बारे में, दम्मा भी ज़्यादा हो जाता, और ये टीबी भी ज़रा जल्दी फैलता क्योंकि सर्कुलेशन नहीं है, हवा का सर्कुलेशन।
जी जी। जी जी। जी जी। आजकल डिप्रेशंस के भी ज़्यादा केसेस आ रहे हैं, छोटे बच्चों में भी है, तो इसके बारे में भी कुछ बताइए।
हाँ, डिप्रेशन बेसिकली शुरू में अ, अभी गुफ्तगू करें, सनलाइट, sunlight is one important treatment.
जी। जी। Ji.
Sunlight भी एक इलाज है।
जी।
सनलाइट, सूरज की रोशनी तो मुफ्त है, किसी को धूप में खड़े होने के लिए किसी को पैसे देने का ज़रूरत नहीं है।
जी। जी।
रोज़ाना एक 10-15 मिनट ठहर जाना धूप में, और उसमें विटामिन डी आ जाएगा, और उसमें बॉडी में कई हार्मोन्स एक्टिवेट हो जाते हैं और माइंड फ्रेश हो जाता है, डिप्रेशन चले जाता है।
जी। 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 जी।
और तफरी, तफरी भी डिप्रेशन का एक इम्पॉर्टेंट ट्रीटमेंट है।
जी।
तफरी करो, एक्सरसाइज करो, शटल खेलो, जनाना स्किपिंग कर सकते हैं, और जो स्विमिंग कर सकते हैं स्विमिंग कर सकते हैं, तो कुछ भी करो, कुछ ना कुछ हरकत तो होना चाहिए।
जी। जी। जी जी।
कम अज़ कम एक 45 मिनट्स का हरकत।
जी।
मैं हमेशा बोलता हूँ, हरकत नहीं तो बरकत नहीं, तो हरकत की ज़रूरत है।
तो बरकत नहीं। जी। जी।
एक तरफ तो खैर हमारे जैसे डॉक्टर्स हैं, इलाज करेंगे, बीमारी पहचानेंगे, इलाज करेंगे, मगर अपने तरफ से भी थोड़ा सा कोशिश ज़रूरी है।
जी। कोशिश करनी चाहिए। जी।
अच्छा खुराक लेना, नशीली चीज़ों से दूर रहना, तंबाकू से दूर रहना, बीड़ी सिगरेट से दूर रहना, और जर्दा वगैरह चबाना नहीं, और एक्सरसाइज करना, धूप में बैठना, घर में पका हुआ गरम गरम खाना तीन टाइम खा लेना, कोई परहेज़ नहीं है।
जी। जी। जी।
बीमारी को रोकने का ताकत बढ़ाना है। जैसे मैंने बोला बस में साठ लोग हैं, आप वो तीन लोगों में नहीं रहना जिसको बीमारी आ गया, आप ये बाकी के लोगों में रहना जिसको बीमारी नहीं आया।
जी। जी। जी जी।
तो बस में जाना थोड़ी बंद करेंगे आप टीबी आए, टीबी के डर से।
जी जी।
मेट्रो में जाना आप थोड़ी बंद करेंगे। ज़िंदगी तो चलते रहता, ज़िंदगी तो चलते रहता, मगर बीमारी को रोकने का ताकत तो बढ़ाना चाहिए।
चलते रहता, जी, ये रेनी सीज़न में कौन से कौन से बीमारियां आती हैं, ज़रा इसके बारे में कुछ डिटेल।
आ, फ्लू एक आता है इन्फ्लुएंज़ा बोलते, और निमोनिया
जी, जी।
इत्तेफाक से इन्फ्लुएंज़ा का भी अच्छा वैक्सीन है, टीका है पचास से ऊपर वाले सभी लोग ये इन्फ्लुएंज़ा का वैक्सीन ले सकते हैं निमोनिया का भी टीका आ गया है, वो एक इंजेक्शन ले लो तो ज़िंदगी भर आपको निमोनिया से बचा के रखेगा तो ये दोनों भी वैक्सीन्स अवेलेबल हैं।
जी। जी। जी जी।
और अस्थमा जिसका जिक्र हुआ था, अस्थमा भी बढ़ जाता है, मगर अच्छा इलाज है उसके लिए भी और छोटे मोटे इन्फेक्शंस, वायरल इन्फेक्शन जिसके वैक्सीन्स नहीं है वो आएंगे, मगर वो सब छोटे मोटे हैं एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन रहेंगे, पाँच दिन रहेंगे, चले जाएंगे ख़ास तौर से बच्चे जब आप स्कूल को भेजेंगे, चार साल का बच्चा स्कूल को जाएगा, आएगा, उसका नाक बहते हुए आएगा हल्का सा खांसी, हल्का सा गले का दर्द हो सकता है कि चालीस बच्चों में क्लास में वो एक बच्चे को कुछ वायरस का इन्फेक्शन है तो वो लग जाता, पूरे चालीस लोगों को लग जाता।
जी। जी, जी। जी। जी, जी, जी जी जी,
कभी कभी टीचर को वायरस इन्फेक्शन रहता है तो टीचर से भी बच्चों को आ सकता है तो ये छोटे मोटे इन्फेक्शंस बच्चा चार साल से लेके तकरीबन एक दस साल की उम्र तक ये इन्फेक्शंस आते रहेंगे, जाते रहेंगे, छोटे मोटे हैं मगर बड़े बड़े जो हैं निमोनिया, इन्फ्लुएंज़ा, जिसके लिए हॉस्पिटल में, दवाखाने में भर्ती होना पड़ता बहुत महंगा इलाज है, बहुत पैसे खर्च हो जाते हैं, उसके लिए वैक्सीन है तो सस्ता वाला वैक्सीन लेना अच्छा है, लाखों में खर्च करने से भी।
जी जी, जी। जी जी। जी, जी। जी हाँ, ये बेहतर रहता वैक्सीन लेना।
ये
आप ये बोलिए कि टीबी के जो मर्ज़ है उनका टीबी अगर कम हो के बाद क्या वो शादी कर सकते?
शादी मुबारक हो मगर इलाज के बाद।
जी, इलाज के बाद, जी।
इलाज के बाद तो टीबी पूरे तरीके से इलाज कर सकते हैं इलाज होने दीजिए।
जी,
मेरे पास बहुत से लोग आते हैं ख़ास तौर से उनके मदर्स, डॉक्टर साहब हमारी बच्ची अभी अट्ठारह साल की हो गई हम पैगाम ढूंढने में लग गए अच्छा पैगाम आ गया, अगले महीना
जी, जी, जी,
तो मैं बोलता हूँ नहीं, इनका बच्ची का तंदुरुस्त होना ज़रूरी है, इलाज ज़रूरी है, इनका टीबी हर मुकम्मल इलाज करना ज़रूरी है, ठीक होने दो।
इलाज ज़रूरी है। जी। जी।
छः महीने का इलाज है, ठीक होने दो।
जी।
उसके बाद में और एक छः महीने थोड़ा सा एक्स्ट्रा उनको अच्छा खुराक दे के ज़रा तंदुरुस्त बनाइए, उसके बाद बाद में शादी का सोचिए।
जी। जी, ये बीमारी अगर वालिद में है, मतलब डैड में है, तो उनके बच्चों में आती?
खांसने से, खांसने से घर में जितने भी लोग हैं खांसने से, नाना नानी को है, दादा दादी को है टीबी का बीमारी, तो छोटा बच्चा भागते हुए आता, गोद में ले लेते, आप गोद में लेके उससे प्यार भी करते और खांस भी देते, तो छोटे बच्चे को लग जाता टीबी का बीमारी, तो फै वैसा फैल जाता।
खांसने से। जी। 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 जी, वैसा फैलती टीबी। जी।
ख़ास तौर पे हम बोलेंगे कि भाई अलग कमरे में रखना, तो अगर कमरा कमरा एक ही कमरा है तो अलग कमरे में कहाँ रहेंगे?
जी। जी।
एक ही कमरा है, लोग ज़्यादा है, तो बहुत से घरों में ऐसा होता है, तो तब कम अज़ कम मास्क पहन के रहना एक पंद्रह बीस पंद्रह बीस दिन तक।
जी। मास्क लगा ले। जी। जी। जी।
उसके बाद में जैसा जैसा गोली दवा काम करना शुरू हो जाता, ठीक हो जाते।
जी। जी। अगर किसी को दिल की बीमारी है, क्या उनको भी अगर टीबी हुआ तो कैसा वो दो चीज़ों को मैनेज करना?
आ, अगर समझो उनको दो बीमारियां हैं, तीन बीमारियां हैं, तो पूरे बीमारियों का इलाज तो करना ही पड़ता।
जी।
तो लकीली क्या है, खुशकिस्मती ये है कि टीबी का इलाज सिर्फ छः महीने का है।
जी।
छः महीने में दुरुस्त हो जाएंगे, नॉर्मल बन जाएंगे।
जी। जी।
अगर दिल के मरीज़ हैं तो दिल के बीमारी के लिए जितना दिन भी डॉक्टर साहब बोले उतना दिन दवा तो लेना ही पड़ेगा।
जी। जो पब्लिक को नहीं मालूम है, ऐसे कोई नए डिजीज़ आए क्या?
बहुत अच्छा सवाल पूछे आपने।
जी।
एक बीमारी है जिसके बारे में एक चालीस पा चालीस साल पहले ज़्यादा जानकारी नहीं था,
जी। जी।
वो अब एकदम ज़्यादा हम देख देख रहे हैं, वो है इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़, ILD।
जी। जी।
इसके कई वजह हैं, मगर एक इम्पॉर्टेंट वजह है जो बर्ड्स को एक्सपोज होते हैं।
जी। जी।
अपने हैदराबाद में ख़ास तौर से कबूतर, जो कबूतर को दाना देते हैं, जो कबूतर को घर में पालते हैं, घर के आंगन में, उनके ही घर के आंगन में, कंपाउंड में देते हैं।
जी।
छोटे बच्चे भी साथ में रहते हैं। कभी कभी तो मैं तो देखता हूँ कोई पब्लिक गार्डन में, वैसे जगह में भी कबूतर को दाना डालते हुए लोग, और कई हज़ारों कबूतर रहते हैं वो कबूतरों के विंग्स, पंखे जो है, पर जो है, वो पर में से हल्का सा बारीक सा प्रोटीन वो हवा में फैल जाता है, दूसरा, कबूतर जब वो वो जो ख़राब करता है ज़मीन को कबूतर वो ड्राई होके पाउडर बन जाता है वो भी जब अपने फेफड़ों में जाता है अंदर
जी। पर जो है, जी फैल जा रहा जी। जी, जी जी। जी,
वो एक किस्म का बीमारी पैदा क्योंकि कुदरत में लंग्स बड़ा मुलायम और वेरी बहुत डेलिकेट बड़ा नाजुक बना हुआ है क्योंकि फेफड़ों का काम है हवा से ऑक्सीजन लेना है और ख़राब कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर, वो जो पर्दा है कुछ माइक्रो मिलीमीटर में रहता है अब ये कबूतरों का जो प्रोटीन अंदर जाके उसको मोटा सा बना देता बनाने से ठीक से ऑक्सीजन अंदर नहीं जा सकता तो उसमें रफ्ता रफ्ता उनको खांसी, दम चढ़ना, और अभी बहुत से लोगों को तो लंग ट्रांसप्लांटेशन करना पड़ा पुराने जो ख़राब हो गए लंग्स, क्योंकि उसका इलाज बराबर नहीं है वो लंग्स को निकाल के किसी और आदमी के लंग्स बिठा के लंग ट्रांसप्लांटेशन करना पड़ता था।
लंग्स के लिए नुकसान है वो, जी जी, जी, बाहर निकालना है। जी। जी जी। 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 जी,
अपने हैदराबाद में अभी तक तकरीबन 200-300 लंग ट्रांसप्लांटेशंस हो चुके हैं
जी जी।
और पूरे मुल्क में, पूरा इंडिया में हैदराबाद नंबर वन है जहाँ तक लंग ट्रांसप्लांटेशन है तो बाहर से भी लोग आते हैं कोरोना के टाइम पे भी लोग आए हैं, क्योंकि कोरोना से फेफड़े ख़राब हो गए थे तो हेलीकॉप्टर में भी आए हैं हॉस्पिटल्स को हैदराबाद के तो उनके ख़राब फेफड़ों को निकाल के ताज़ा फेफड़ा लगा के ट्रांसप्लांटेशन करना पड़ा तो मेरा एक ही दरख्वास्त है लोगों से, नाजरीन से कि कबूतरों से बच के रहिए
जी जी। जी। जी, जी जी। जी। जी, जी।
अगर आप दाना नहीं डाले कबूतरों को, वो तो जंगलों में चले जाएगा, कहीं ढूंढ लेगा कम अज़ कम आपके फेफड़े, जनाना के फेफड़े, बच्चों के फेफड़े तो महफूज रहता क्योंकि ये आईएलडी जो बीमारी है इसका सही इलाज नहीं है और एक लंग ट्रांसप्लांटेशन का तकरीबन 40 लाख का खर्चा है तो कबूतरों से दूर रहना ज़रूरी है
जी जी। जी, जी। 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 तो ये थे जनाब डॉक्टर विजय कुमार साहब। तो शुक्रिया सर, आपने इतनी तफसीलात हमारे स्टूडियो को दी है, बहुत बहुत आपका शुक्रिया।
शुक्रिया,
दूरदर्शन की पूरी टीम की तरफ से।
thank you.
ये थे जनाब डॉक्टर विजय कुमार साहब। तो इन्होंने आपको तमाम तफसीलात बताई है और आप एहतियात ज़रूर कीजिएगा। तो इसी के साथ ये प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचता है। खैर को इजाज़त दीजिए। आदाब।
Adaab Hyderabad.